Carbon border adjustment mechanism European Union का नया टूल है भारत के एक्सपोर्ट्स को रोकने के लिए। भारत के एक्सपोर्ट जैसे आयरन, स्टील, एल्यूमिनियम को बनाने में काफ़ी पॉल्यूशन होता है, कार्बन निकलता है। तो अब इनका ये कहना है European Union का कि इस साल से आपको एक सर्टिफिकेट देना पड़ेगा कि आप कितना पॉल्यूशन कर रहे हैं और 2026 से अगर आपका पॉल्यूशन कम नहीं हो तो आपको टैक्स देना पड़ेगा। वो कह रहे हैं हम एनवायरनमेंट को सेव करने के लिए ये नियम बना रहे हैं, लेकिन निर्मला सीतारमन का कहना है कि इस प्रकार के नियम जानबूझ के हमारे एक्सपोर्ट्स को रोकने के लिए बनाए गए। उनका कहना है कि आपको हमसे बनाया हुआ डर्टी स्टील खरीदने में दिक्कत नहीं है अगर हम आपको एक्स्ट्रा पैसा दें। यानी भारत जैसे डेवलपिंग देशों का पैसा हम European Union जैसे डेवलप्ड नेशंस को देंगे ताकि वो अपनी इंडस्ट्री को ज़्यादा ग्रीन बना लें। भारत इसके खिलाफ कुछ ना कुछ ज़रूर करेगा क्योंकि भारत का 27 परसेंट एक्सपोर्ट इन इंडस्ट्रीज़ का European Union पे जाता है, जिसके लिए भारत सरकार कुछ कुछ नए प्लान कर रही है ताकि इस चीज़ को वो काउंटर कर पाए।